रिकॉर्डिंग अभी नहीं। हाँ जी ठीक है, अब रिकॉर्डिंग स्टार्ट कर सकते। ईशा गुड इवनिंग, विनय, निशिता, किशन, चलो मेरे ख्याल से देवेंद्र गुड इवनिंग, आशीष, ठीक है सर। क्लास स्टार्ट कर रहा है, जब तक सारे बच्चे जुड़ ना जाए। हाँ, ऑडियो वीडियो कोई प्रॉब्लम तो नहीं है। शुभ गुड इवनिंग, आपका डाउट आया था मैं वही देख रहा था, मैं क्लास के बाद डिस्कस कर दूँगा। राहुल गुड इवनिंग। तो ऑडियो वीडियो में कोई समस्या तो नहीं है किसी को भी? शुभेंदु, दीपक, वाओ सभी बच्चे आ गए हैं। हाँ, और भी लोग, वैजंती गुड इवनिंग, मानसी, उद्धव। तो चलो जी स्टार्ट कर रहे हैं। जब तक सारे बच्चा ना आ जाए थोड़ा बहुत लिख लेते, थोड़ा बहुत हम लिख लेते हैं। और क्या पढ़ रहे थे हम लोग? हम पढ़ रहे थे सेंसिटिविटी एनालिसिस। सेंसिटिविटी टेस्ट, हाँ, इसमें कुछ लिखा नहीं था, बस एग्जाम्पल किया था, एग्जाम्पल के अलावा और कुछ नहीं किया। तो अप्रोच भी किया था। तो अब मेरा कहना है कि थोड़ा बहुत लिख लेते हैं, कम से कम नोट्स तो तैयार। इस एक्चुअली मालूम है क्या है, अभी आगे का पेपर पैटर्न तो मुझे नहीं मालूम, लेकिन इस पे थियरी आया हुआ है पहले भी, पास्ट में जब कैपिटल बजटिंग था इस पे थियरी आ जाता था, इसलिए मैं लिखवा रहा हूँ, नहीं तो ज़रूरत नहीं थी, काम हो जाता, हो सकता था। सेंसिटिविटी एनालिसिस मीन्स, अभी कोई भी डाउट्स वगैरह होगा नहीं, अभी मैं लिखवाने का काम करूँगा, पाँच मिनट तो चाहिए कम से कम। Analysis of various variables ऑफ प्रोजेक्ट। किसका काम करते, किसमें हम चेंज करते हैं, वेरिएबल्स में। सर प्रोजेक्ट का variable means like cost of project, कि प्रोजेक्ट में जो पैसा लगा रहा वो बढ़ा तो कितना बढ़ सकता है, कॉस्ट ऑफ प्रोजेक्ट। और क्या हो सकता है, सेलिंग प्राइस ऑफ प्रोडक्ट। और क्या है सर, और कॉस्ट ऑफ प्रोडक्ट। जो प्रोडक्ट बना रहा है उसका कॉस्ट बढ़ गया तो क्या होगा सर। इसके अलावा और किसमें किया था याद नहीं आ रहा है, लाइफ ऑफ प्रोजेक्ट। हाँ सर इसी में तो दिक्कत थी, लाइफ ऑफ प्रोजेक्ट। और किसमें किया था sir, cost of capital etcetera. ठीक है सर, आगे कॉस्ट ऑफ कैपिटल, हाँ कॉस्ट ऑफ कैपिटल लिख दिया आशीष, लिख दिया। In sensitivity analysis we change each factor, we change each factor in unfavorable direction. हम चेंज करते हैं हर एक फैक्टर किसमें, अनफेवरेबल डायरेक्शन। एक समय पे एक ही फैक्टर चेंज करते हैं, तो सर लिख दीजिए ना, कीपिंग अदर फैक्टर्स कांस्टेंट। ठीक है, ये सब काम क्यों करते? To find out critical factor. Critical factor को ढूँढने के लिए काम करते हैं। सर क्रिटिकल फैक्टर ढूंढ क्यों रहे हो? ताकि जहाँ हमको ऐसा लगे कि रिस्क है, भाई साहब प्रोजेक्ट एक्सेप्ट करने से पहले उस पर थोड़ा और रिसर्च कर लीजिए। To find out critical factor so that further research, further, further research may carry out about such factor. और ये रिसर्च कब करना है? प्रोजेक्ट को एक्सेप्ट करने के बाद नहीं, पहले, before accepting the project. That's it. दो नंबर के लिए अगर आता है तो इतना लिख दोगे बहुत। सर अगर दो से ज़्यादा नंबर के लिए आता है तो, तो अभी बहुत कुछ बाकी है। सेंसिटिविटी एनालिसिस के अलावा इसमें मैं इसके कुछ कमियां भी हैं। सेंसिटिविटी एनालिसिस की जो कमियां हैं वो मैं यहाँ नहीं करवाने वाला हूँ, मैं सिनारियो एनालिसिस करवाऊंगा, तब वो कमियां गिनवाऊंगा कि इसमें क्या-क्या कमियां थे जिसकी वजह से सिनेरियो एनालिसिस आया। एक बार नोट कर लिया होगा तो मुझे फाइनल करना, तो हम लोग आगे बढ़ेंगे। बिल्कुल सेंसिटिविटी एनालिसिस की मुझे लिमिटेशंस लिखवानी है, पर यहाँ लिखवाने का मतलब नहीं है, इसे मैं सिनेरियो एनालिसिस के साथ निकलाऊंगा। सभी लोगों ने नोट कर लिया है। चलो रोहन, दीपक, निशिता, सभी लोगों ने नोट कर लिया। मुद्दे की बात थियोरी तो था ही नहीं कभी भी, काम की बात है प्रैक्टिकल क्वेश्चन सर, और प्रैक्टिकल क्वेश्चन, न्यूमेरिकल क्वेश्चन भर भर के दिया है सेंसिटिविटी एनालिसिस के। अगर मैं कहूं आपका स्टडी मैट खोलोगे ना, उसमें सबसे ज्यादा क्वेश्चन सेंसिटिविटी एनालिसिस के हैं, डिसीजन ट्री के हैं। डिसीजन ट्री के तो ज्यादा क्वेश्चन नहीं है, पर सिनेरियो एनालिसिस के भी क्वेश्चन डाल रखा, और उससे भी ज्यादा क्वेश्चन रिप्लेसमेंट के हैं। और रिप्लेसमेंट के अधिकतर क्वेश्चंस वो वाले हैं जो ऑलरेडी आपने कर चुके हैं। मैं बहुत आगे की बात ना करूं, सीधा क्वेश्चन पे आ जाते हैं। Question number thirty one, question number thirty one. और सर ये क्वेश्चन क्या आईसीएआई का है? यस, ये क्वेश्चन आपको दिख रहा है आईसीएआई का टीवाई के टेन। ठीक है सर, हमारी न्यू स्टडी मटेरियल का क्वेश्चन है। किसी बच्चे का सुनो, एक बात और है, किसी बच्चे का मेरे पास मैसेज आया था कि सर आपकी बुक में एक कमी है स्पेशली कि कहीं भी लिखा नहीं है, लिख देना चाहिए कि ये स्टडी मटेरियल का है, कि आरटीपी का है, कि एग्जाम का है, कि, अ, एमटीपी का है, लिखा होना चाहिए। तो बात यह है, दिक्कत क्या है, क्योंकि ये चैप्टर नया है, अगर आप बुक अच्छे से देखोगे तो इस चैप्टर के अलावा, इस चैप्टर को अगर छोड़ दिया जाए तो इसके अलावा जितने भी चैप्टर्स लिखे उसमें क्वेश्चंस देखोगे तो क्वेश्चंस के नीचे लिखा हुआ है S M, P M, R T P, M T P, exam में कौन सी ईयर में आया, सब कुछ लिखा हुआ है। इस चैप्टर में थोड़ा सा यार हमें तुरंत तैयार करना पड़ा इसलिए, हाँ जी, इस, इस चैप्टर में भर थोड़ा सा दिक्कत है। खैर हमें तो सारे क्वेश्चन करने हैं, हाँ, लेकिन एक काम जरूर किया करो, एक काम, बस एक काम किया करो, जैसे मैं यहां लिखता हूं ना टी वाई के टेन, तो ऐसे लिख लिया करो, रेफरेंस के लिए अच्छा होगा कि यार हमारे स्टडी मटेरियल का क्वेश्चन नंबर टेन अपनी बुक में लिख लिया करो। चलो जी, तो अब मुझे बताओ, फ्रॉम द फॉलोइंग, मैं कमेंट्स नहीं पढ़ूंगा, from the following details relating to a project, और उनका कहना सही न, अ, बिल्कुल सही है यार, होना चाहिए, हमारे पास लिखा तो हमें आइडिया हो जाता कि हमें क्या करना है क्या नहीं करना। ठीक है, अब छोड़ो यार, पढ़ते पढ़ते क्वेश्चन पढ़ते। From the following details relating to a project, analyze the sensitivity of the project to change in. Sensitivity मांग रहा है पवन, मैंने अभी कुछ लिखा, सिर्फ थियोरी कुछ समझाया ही नहीं है। ये मान लो ये पहला क्वेश्चन किया, आधे पेज का थियोरी लिखवाया होगा बस।
तो क्वेश्चन नंबर थर्टी वन में हमें सेंसिटिविटी निकालना, एक तो क्या लिखा हुआ किस किस में निकालना है सर? निकालना इनिशियल प्रोजेक्ट कॉस्ट में, ठीक है, और एनुअल कैश इनफ्लो में और कॉस्ट ऑफ कैपिटल में। क्या ये क्वेश्चन देखा देखा लग रहा है आपको? क्या ये क्वेश्चन देखा देखा लग रहा है? हाँ सर, थोड़ा बहुत तो देखा देखा लग रहा है। प्रोजेक्ट का कॉस्ट है one lakh twenty thousand, annual cash inflow है फोर्टी फाइव थाउजेंड, लाइफ है फोर ईयर, कॉस्ट ऑफ कैपिटल है टेन परसेंट। और हमें लाइफ में तो निकालना ही नहीं है। अच्छा, हमें निकालना है इनिशियल प्रोजेक्ट कॉस्ट में और कैश इनफ्लो में और कॉस्ट ऑफ कैपिटल। हाँ, जिन बच्चों को इंटर याद है तो उन्होंने इंटर में पक्का ही इंटर का ही क्वेश्चन है, पर जिन्होंने कल क्लास कर रखा है उनको याद आएगा कि यार ये तो सर ने एग्जाम्पल ही दिया है, बस फोर ईयर की जगह यहाँ फाइव ईयर लिख दिया था मैंने, क्योंकि मैं जानता था मैं लाइफ में फंस जाऊंगा। ठीक है, हाँ जी ईशा बिल्कुल सही। तो आपको इन तीन फैक्टर पर सेंसिटिविटी एनालिसिस करना है और बताना कि कौन सा मोस्ट सेंसिटिव है। अब देखो यहां क्या लिखा, एन्युटी फैक्टर दस परसेंट का फैक्टर दे रखा है और इलेवन परसेंट का फैक्टर दे रखा है। हाँ, होमवर्क ही दूंगा मानसी, मैं नहीं करवाने वाला हूं, कुछ तो करोगे घर में। सवाल यह है कि कौन सी अप्रोच से करोगे, फर्स्ट कि सेकंड कि दोनों? फर्स्ट या सेकंड या दोनों? जल्दी से बताओ कौन सी अप्रोच से करना चाहोगे। दोनों से हो जाएगा। एग्जाम में आया तो क्या करोगे सर? एग्जाम में आया तो हम फर्स्ट अप्रोच से करेंगे, बिल्कुल सही, फर्स्ट अप्रोच से कर लीजिए, टेंशन खत्म। मान के चल लो कि एग्जाम का क्वेश्चन और हमें फर्स्ट, जो हमें ज्यादा इजी लगता, फर्स्ट अप्रोच हमको ज्यादा इजी लगता, हम फर्स्ट अप्रोच से करें। और खास बात है लाइफ का पूछा भी नहीं है तो क्यों टेंशन ले यार। कितने परसेंटेज का एडवर्स रिलेशनशिप मानोगे, कितना परसेंटेज से डाउन करोगे, प्रोजेक्ट का कॉस्ट कितने परसेंट से बढ़ाओगे, परसेंटेज चाहिए, परसेंटेज कितने परसेंट का चेंज करोगे। हाँ, टाइम सेविंग भी है फर्स्ट अप्रोच से। अब मेरा क्वेश्चन में जो क्या कह रहा हूं, मैं ये कह रहा हूं यार प्रोजेक्ट का कॉस्ट तो बढ़ाना तो पड़ेगा, तो कितने परसेंट से बढ़ाओगे, टेन परसेंट या कुछ और? टेन परसेंट। उसकी वजह क्या होगी, टेन परसेंट की वजह क्या हो सकती है आखिर, एकमात्र वजह बताओ। टेन परसेंट से चेंज करेंगे, वजह बताइए कि क्या सोच रहे हो टेन परसेंट से चेंज करने का, क्यों सोच रहे हो, उसकी वजह मैं बताऊं। एक फैक्टर दिया टेन परसेंट का और एक फैक्टर दिया इलेवन परसेंट का।
ध्यान से देखो ना यार, एक फैक्टर दिया टेन परसेंट का और एक फैक्टर दिया इलेवन परसेंट का, तो इसका मतलब यार कॉस्ट ऑफ कैपिटल को हम दस परसेंट से बढ़ा रहे हैं, है ना। इसलिए सर कोशिश ये करना कि दस परसेंट का डेविएशन करना, ठीक है, ठीक है। सॉल्यूशन में नोट लिखा है सर कि दस परसेंट नहीं लेना, ऐसा क्यों? सॉल्यूशन मैंने देखा नहीं है, मुझे आइडिया नहीं है, पर मेरा पर्सनल ओपिनियन है। वो सॉल्यूशन क्या होगा वो तो मैं क्लास के बाद ही बता पाऊँगा, मेरे पास, मेरे पास खुद के पास बुक नहीं है, मैं क्या बताऊँ आपको। ठीक है, मैं डिस्कस कर लूँगा इस क्वेश्चन को। हमें टेन परसेंट से चेंज करना है। अब आईसीएआई ने क्या किया, मैं क्लास एक बार हो जाए उसके बाद ही डिस्कस करूँगा। खैर जो भी हो, मैं आपको जैसी क्लास होगी ओवर करके बता दूँगा। ये होमवर्क है आपके लिए, होमवर्क, होमवर्क है, होमवर्क, होमवर्क, होमवर्क। कितने परसेंट से चेंज करोगे? टेन परसेंट से इसको बढ़ा दोगे, इसको टेन परसेंट से डाउन करवा दोगे और कॉस्ट ऑफ कैपिटल को दस परसेंट से बढ़ा के कितना कर दोगे? इलेवन परसेंट कर दोगे। That's it. ठीक है सर, चल रहा हूँ मैं आगे। एक बेहतरीन क्वेश्चन, इसमें लगने वाला है टाइम, इसमें लगने वाला है टाइम। और खास बात यह है कि ये भी कोई विशेष क्वेश्चन नहीं है, ये भी सीए इंटर का क्वेश्चन है, पर सीए इंटर चूँकि हमारा किया हुआ नहीं है, मान रहा हूँ मैं, तो हमको बहुत अच्छे से करना पड़ेगा इस क्वेश्चन को। पढ़ रहा है? हाँ सर, तैयार हो चुके हैं पढ़ने के लिए। तैयार हो? यस। अच्छा, सीए इंटर पास है सर हम लोग। हाँ सॉरी, गलती हो गई थी। ठीक है निशांत, पढ़े एक बार। XYZ Limited is considering a project for which the following estimates are available. Initial cost of the project, कितना पैसा लग रहा है प्रोजेक्ट में? दस लाख। ठीक है sir. Selling price per unit दिया हुआ है, सेलिंग प्राइस पर यूनिट दिया सिक्सटी रुपीस और कॉस्ट पर यूनिट दिया है forty rupees. Sixty rupees cost per unit है, और सॉरी सेलिंग प्राइस पर और कॉस्ट पर यूनिट है फोर्टी रुपीस। ठीक है, मतलब कंट्रीब्यूशन एक यूनिट पर बता सकता है कि कोई सर एक यूनिट पर कंट्रीब्यूशन है बीस रुपए, और फिक्स कॉस्ट के विषय में ऐसा कुछ दिया नहीं है, आप समझ रहे हैं। और सेल्स वॉल्यूम, वॉल्यूम का मतलब सर कितना यूनिट्स, पहले साल ट्वेंटी थाउजेंड यूनिट्स का प्रोडक्शन और सेल्स करेंगे, सेकेंड ईयर में थर्टी थाउजेंड यूनिट्स और थर्ड ईयर में थर्टी थाउजेंड यूनिट। ठीक है, डिस्काउंटिंग रेट कितना यूज करना है? 10%। You are required to measure the sensitivity of the project in relation to each of the following parameters. Sensitivity निकालना है, किस किस में निकालना है? सेलिंग प्राइस में पर यूनिट में, यूनिट कॉस्ट में, सेल्स वॉल्यूम में, इनिशियल आउटले में और प्रोजेक्ट लाइफ में। और टैक्सेशन को इग्नोर कर देना, मतलब डेप्रिसिएशन भी काम का है नहीं है, टैक्सेशन नहीं डेप्रिसिएशन। और सेंसिटिविटी के किसी भी क्वेश्चन में टैक्स की बात ही नहीं करता। मालूम है कि ज्यादा मुश्किल चीज है तो टैक्स की बात करोगे तो बहुत बड़ा टेंशन बन जाएगा, तो वो टैक्स की बात ही नहीं करता किसी भी क्वेश्चन में। सबसे पहला काम क्या किया जाए? सबसे पहले ये डिसाइड करो कि कौन सी अप्रोच से करेंगे, फर्स्ट की सेकंड, फर्स्ट अप्रोच या सेकंड अप्रोच, दोनों अप्रोच से किया है इंस्टीट्यूट ने। आपका आंसर चाहिए। फर्स्ट अप्रोच इजी है, सेकंड अप्रोच मुश्किल है। ठीक, first approach, homework, first approach आप कर लेना, मैं करवा रहा हूं सेकंड अप्रोच। सर दोनों से करते ना, जब क्वेश्चन करवा ही रहे तो पूरा खत्म करवाओ, और ऐसा करवा दो सर कि अगला क्वेश्चन जब देखे ना तो आपसे हम बोले कि आप बैठो सर हम बनाते हैं। ठीक है, होमवर्क कट करना है तो थोड़ा अच्छे से ही करते हैं। चलो, तो सबसे पहला काम, सबसे पहला काम एनपीवी निकाले। सबसे पहला काम है एनपीवी निकालना। और एनपीवी निकालना मुझे आपको नहीं समझाना है, एनपीवी निकालना आपको आता है। कैलकुलेशन ऑफ एनपीवी हमेशा, चाहे फर्स्ट अप्रोच से कर रहे हो चाहे आप सेकंड अप्रोच से कर रहे हो, हमें एनपीवी निकालना है। ठीक है सर, चलो जल्दी जल्दी से एनपीवी निकालोगे, टाइम लग जाता है तो लग जाए प्लीज, इसमें जितना रिसर्च करना है कर लेना, क्वेश्चन बहुत अच्छा है।
सर एनपीवी डिवाइड वाले से करेंगे। अमित का आंसर आ गया three zero nine eight double zero. फिर से एनपीवी डिवाइड वाले तरीके से किया जाए कि फैक्टर वाले तरीके से किया जाए? क्योंकि यहाँ फैक्टर नहीं दिया है क्वेश्चन में, आप डिवाइड वाले मेथड से भी कर सकते हो और फैक्टर वाले से भी कर सकते हो, क्योंकि फैक्टर नहीं दिया है तो मुझे जल्दी आसानी से बन जाएगा डिवाइड वाले तरीके से। ठीक है, हाँ आप फैक्टर से भी कर सकते हो शुभ, लेकिन इस क्वेश्चन को मैं डिवाइड वाले मेथड से ही करूँगा क्योंकि जल्दी सॉल्व हो जाएगा। फैक्टर से भी सेम ही आंसर आएगा। ठीक है sir. NPV is equal to PVCI minus PVCO. तो पीवीसीआई कितना आ रहा है सर? सिक्सटी माइनस फोर्टी मतलब कितना यूनिट्स है? बीस हजार। Sixty minus forty divided by one point one zero power one plus thirty thousand sixty minus forty divided by one point one zero power two. ठीक है, last plus thirty thousand sixty minus forty divided by one point one zero power three और माइनस कितना कर दूँ? टेन लाख। पवन का कहना सर बीस क्यों किया, बीस क्यों ले रहे हो? क्योंकि मैं देखो साठ अलग से लूँ और कॉस्ट अलग से लूँ एक यूनिट पे, तो मैं कहता हूँ यार ये सेल्स है ये कॉस्ट है तो इसी में से माइनस कर देता हूँ ना, बीस रुपए कंट्रीब्यूशन ले लिया। ठीक है पवन, आशीष सही बोल रहा है, मैंने कंट्रीब्यूशन पर यूनिट के हिसाब से मल्टीप्लाई किया। शुभ का आंसर आ रहा है three one zero two nine three, सभी का आंसर आ रहा है। हाँ जी ठीक है, यहाँ तक।
सर मतलब बीस into twenty thousand divided by one point one zero power one plus thirty thousand divided by one point one zero power two plus thirty thousand divided by one point one zero power three और माइनस कितना कर दूंगा, दस लाख। पवन, एनपीवी में कैश इनफ्लो का मतलब सेल्स नहीं होता, कैश इनफ्लो का मतलब होता है कॉस्ट को माइनस करने के बाद नेट जो बचा है उसको बोला जाता है। ठीक है वो सर, ये आप टाइम पास कर रहे हो क्या? टाइम पास नहीं, अगर आप मेरे तरीके से नहीं कर रहे हो तो फंस जाओगे कहीं ना कहीं। मैं बहुत प्यार से कर रहा हूं। अच्छा सर, बीस इंटू, क्या इसको मैं डिस्काउंटिंग कर सकता हूँ? बीस हजार divided by one point one zero equal to M plus तीस हजार दो बार इक्वल टू एम प्लस तीस हजार, एक दो तीन एम प्लस एम आर सी। तो सर ये आ गया six five five one four point six five minus दस लाख is equal three one zero two nine three. मैंने जैसे किया है, किसी को कोई तकलीफ तो नहीं है ना? मैंने जैसे सॉल्व किया है, मैं अभी आपसे पूछ लेता हूँ, किसी को कोई दिक्कत है तो बताना। मैंने क्या किया है मैं आपको जरूर बता सकता हूँ। सर आपने ये बीस रुपए, बीस रुपए, बीस रुपए इन सब यूनिट्स में मल्टीप्लाई हो रहा था, तो आपने बीस रुपए को उठाकर इधर कर दिया। सर डायरेक्ट भी कर सकते थे ना कंट्रीब्यूशन अमाउंट से, बिल्कुल कोई दिक्कत नहीं, आप वैसे भी कर सकते थे। इसमें भी तो मैं कह रहा हूं कि आप गलत नहीं हो, पर क्या मैं गलत हूं? मैं भी तो सही हूं ना। हाँ, मैंने ट्वेंटी को कॉमन लेकर किया, मेरे ख्याल से कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। ट्वेंटी क्या है? Twenty sir contribution per unit. Sir ये क्या है? ये क्या है? मैंने जो यूनिट्स थे उसका प्रेजेंट वैल्यू निकाला, अल्टीमेटली कुछ नहीं किया, माइनस दस लाख।
हाँ, अगर कंट्रीब्यूशन अलग अलग होता तो फिर तो खेल कुछ और ही होता, पर ऐसा जनरली होता नहीं है, कंट्रीब्यूशन पर यूनिट सेम रहता है जनरली, फिर तो बहुत कुछ हो सकता है। हाँ सही बोल रहे हो। अभी मैं निशिता इन्फ्लेशन की बात नहीं करूँगा, इन्फ्लेशन के मुद्दे की बात नहीं। अब, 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 अब ध्यान से समझना मेरी बात। एनपीवी आपका भी आया ना यार, हम इस पर बहस ही क्यों कर रहे हैं। एनपीवी आपका भी आ गया 310293 और मेरा भी आ गया 310293। सर टैक्स होता तो क्या होता? टैक्स होता तो टैक्स का रोहन कोई क्वेश्चन नहीं है, पर अगर आप बोलोगे तो मैं एग्जांपल के थ्रू समझा दूँगा, वो भी बहुत ज्यादा मुश्किल नहीं है। पर अभी हम इस क्वेश्चन पे फोकस करेंगे, हमें टाइम मिलेगा से तो एक आध क्वेश्चन एक आध एग्जांपल टैक्स वाला भी लेकर कर लेंगे। ठीक है सर, अब हमें क्या निकालना है, तैयार हो? यस। मैंने कहा आपसे कि इस क्वेश्चन को हमें आराम से करना है, इसका मतलब ये नहीं है कि हमें 3 घंटे तक यही क्वेश्चन करना है, ठीक है, थोड़ा स्पीड बनाते हैं। हमें सेंसिटिविटी निकालना है सेलिंग प्राइस में। Selling price, selling price sir, selling price है कितना? 60। कौन सी अप्रोच से करना है? सेलिंग प्राइस में हमें सेलिंग प्राइस में सेंसिटिविटी निकालना है, कौन सी अप्रोच से करना चाहते हो? अप्रोच नंबर 1 जिसमें 10%, अगर सुनो अप्रोच नंबर 1 करते तो क्या करते, जल्दी से बोलो। अप्रोच नंबर 1 मैं नहीं करवाने वाला हूँ, अप्रोच नंबर 1 आप करोगे। अप्रोच नंबर 1 में अगर मुझे करना होता 20 रुपए, 20 रुपए, फर्स्ट अप्रोच की बात कर ले सबसे पहले, अगर 20 रुपए तो हे भगवान कहीं सेलिंग प्राइस कम ना हो जाए, कितना हो जाए जरा बताओ। 10% से एडवर्स करना है इसको, 10% से। पहले फर्स्ट अप्रोच की बात कर ले, 1 बाई 1 करेंगे पहले फर्स्ट अप्रोच की। पहले सेलिंग प्राइस में तो सेलिंग प्राइस कम करना पड़ेगा कि बढ़ाना पड़ेगा? सेलिंग प्राइस कम करना पड़ेगा कि बढ़ाना पड़ेगा, सोच के बताना। सेलिंग प्राइस, सेलिंग प्राइस कम करना पड़ेगा, और सेलिंग प्राइस कितना कम करना पड़ेगा सर? सेलिंग प्राइस 10% से कम करना पड़ेगा, और 10% से कम कर लो तो यहाँ टोटल कितना आ गया 54। तो क्या एनपीवी में फर्क पड़ेगा? यस, यस फर्क पड़ेगा। तो पहला काम क्या करें, मैं इसी को, मैं इसमें, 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 इस क्वेश्चन को करे तो ढंग से कर ले, तो इन दोनों में सब में मैं दोनों अल्टरनेटिव से क्वेश्चन करवा रहा हूँ। यस, तो चलो पहला हम क्या कर रहे हैं, सेंसिटिविटी इन सेलिंग प्राइस।
फर्स्ट अप्रोच में मजा नहीं है, मजा तो सेकंड में आएगा, पहले फर्स्ट तो निपटाते हैं। मतलब पहले सेंसिटिविटी इन सेलिंग प्राइस को दोनों अप्रोच से करवाऊंगा, फिर दूसरा वेरिएबल उठाएंगे उसको भी दोनों अप्रोच से करेंगे। ठीक है sir, sensitivity in selling price per unit. Sir institute ने क्या किया, आईसीएआई ने भी दोनों अप्रोच से किया। First approach, selling price rupees sixty है, को दस परसेंट से डाउन करना है, मतलब कितना जाएगा रुपीस फिफ्टी फोर, फिफ्टी फोर, हाँ जी डबल करेंगे, डबल में जाए फिफ्टी फोर। तो बताओ एनपीवी कितना आएगा? मैं एनपीवी नहीं निकालने वाला हूं यार, कुछ तो करो। एनपीवी कितना आएगा, क्या करोगे? मैं कह रहा हूं सिक्सटी की जगह अगर फिफ्टी फोर लग रख दे तो एनपीवी कितना आएगा, ये वाला आंसर चाहिए मुझे फाइनली। निशांत का आंसर है sir eight two seven nine zero minus में आ गया, एनपीवी नेगेटिव आ रहा है क्या? Minus eight two seven nine five. NPV negative आ गया, minus eight two seven nine five. तो चेंज इन एनपीवी निकालो। पहले एनपीवी कितना आया था? Three one zero two nine three.
अब माइनस आ गया 82795 divided by 310293 into hundred, percentage निकाल लीजिए। Thank you Deepak, 82795। चलो परसेंटेज चाहिए, परसेंटेज स्पीड से फटाफट से काम होना चाहिए। आज, आज का आज, आज कसम खाते कि ये क्वेश्चन तो खत्म करेंगे और एक क्वेश्चन करेंगे, दो क्वेश्चन तो कम से कम करना है हमको। परसेंटेज आंसर आ गया है सर 126 पॉइंट, ये भगवान दो दो आंसर आ रहा है, 73.31 आ रहा है, अच्छा 126.68%। पता ना ये माइनस माइनस प्लस हो जाएगा। सेकंड अप्रोच, सेकंड अप्रोच सुनो बच्चों, अब ध्यान साथ देना मेरा, थोड़ा सा साथ देना, अब जरूरत है मुझे आप लोगों को। फाइनल आंसर है ईशा, ब-, शुभांशु सभी का सही है 126.68%। अब, अब, अब मुझे साथ देना, क्या कह रहा है, एक बात बताना, एक बात बताना, दूसरी अप्रोच में क्या होता है सर? दूसरी अप्रोच ये होती है, बिल्कुल ध्यान से बारीक किया, मैं एक्स इसको नहीं लेने वाला हूं, बहुत ज्यादा टाइम लगेगा, हमारे पास टाइम नहीं है। और सेंसिटिविटी एनालिसिस में शॉर्टकट अलाउ है, आप शॉर्टकट से काम कर सकते हो। और सेकंड अप्रोच से भी आंसर आ गया आशीष 55, ठीक है हम निकाल रहे हैं। अब देखो, सुनोगे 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 ध्यान से सर, हम सेलिंग प्राइस क्या रखे, सुनो सुनना बेटे, हम सेलिंग प्राइस क्या रखे, कितना कम करे कि एनपीवी जीरो हो जाए, यही है ना सेकंड अप्रोच। हाँ सर, सेकंड अप्रोच ये है कि सेलिंग प्राइस, अगर हमारा जो प्रोडक्ट है वो प्रोडक्ट 60 रुपए का नहीं बिका, कम का भी बिका, तो कितने कम में काम चल जाएगा, एनपीवी पूरा उड़ भी जाए तो चलेगा, जीरो आना चाहिए, यही होता है। हाँ सर, एक बात आपसे पूछ रहा हूं, ध्यान से समझना। अगर मान लो मैं सेलिंग प्राइस से छह रुपए कम कर देता हूं, मन से बोल रहा हूं छह रुपए, मानते हो? हाँ, तो क्या कंट्रीब्यूशन से भी बीस में से छह रुपए माइनस हो जाएगा? जितना मैं सेलिंग प्राइस से रुपया कम करूंगा, अगर सेलिंग प्राइस से मैं छह रुपए कम, दस परसेंट कम कर दिया, तो क्या कंट्रीब्यूशन से भी दस परसेंट नहीं, साठ रुपए का दस परसेंट कितना होता है? छह रुपए। अगर मैं सेलिंग प्राइस में छह माइनस कर देता हूं तो क्या ऑटोमेटिक कंट्रीब्यूशन पर यूनिट में भी छह रुपए कम आएगा? यस या नो? हाँ बोलो ना यार। हाँ सर, अभी तो किया है। अब देखो, अब मैं जुगाड़ से काम कर रहा हूं। नॉर्मल कैसे काम करना वो आपको मालूम है, आप इसको एक्स लेके काम कर सकते हो। मैं नॉर्मल काम नहीं कर रहा हूं, वो तो आप कर ही लोगे, मैं जुगाड़ से काम कर रहा हूं। अगर मैं अब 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 सुनोगे, अगर मैं ये कहता हूं यार, अभी लिखना नहीं है, बस सुनना। अगर कंट्रीब्यूशन को मैं एक्स मान लूं, ठीक है, और यूनिट्स में तो कोई चेंज है नहीं है, ये ले लेता हूं six five five one four point six five one, और यहां माइनस लिख लेता हूं दस लाख, और मुझे एनपीवी क्या लाना है, जीरो, है ना। तो क्या उससे कंट्रीब्यूशन कितना होना चाहिए ये निकल जाएगा। हाँ सर, एक बार कैलकुलेटर, अभी लिखना नहीं है, सिर्फ कैलकुलेट करके तो देखें। हाँ सर, कैलकुलेट करके देख लेते हैं। कैलकुलेट दस लाख उधर चला जाएगा, यस, तो सर दस lakh divided by six five five one four point six five one, तो सर ये जो x है ये आ गया, और कितना आ गया बच्चे? सर ये आ गया फिफ्टीन पॉइंट टू सिक्स, मानते हो ना? इसका मतलब है सर कंट्रीब्यूशन वैसे तो बीस है, पर अगर बुरा से बुरा भी हो तो कंट्रीब्यूशन मुझे चाहिए फिफ्टीन पॉइंट टू सिक्स तो चाहिए चाहिए। मतलब कंट्रीब्यूशन में कितना रुपया कम किया जा सकता है, कितना रुपए कम किया जा सकता है? सर बीस माइनस फिफ्टीन पॉइंट टू सिक्स, आंसर है कि कंट्रीब्यूशन में फोर पॉइंट सेवन फोर कम किया जा सकता है। एग्री? हाँ जी, चंद्रकांत सही है, फोर पॉइंट सेवन फोर। तो इसका दूसरा मतलब है कि सर सेलिंग प्राइस में भी हम मैक्सिमम कितना कम कर सकते हैं? सर सिक्सटी में से फोर पॉइंट सेवन फोर कम कर सकते हैं। मतलब अगर सेलिंग प्राइस fifty five point two six है तो भी काम चल जाएगा।
नहीं, मैं वैसे नहीं कर रहा हूं, मैं बिल्कुल प्यार से क्वेश्चन बना रहा हूं कि जितना रुपए कंट्रीब्यूशन से कम कर रहा हूं उतना ही रुपए मैं सेलिंग प्राइस से कम कर रहा हूं। तो सेलिंग प्राइस अगर 55.26 है तो भी काम चल जाएगा। हाँ सर, तो अगर मेरा सेलिंग प्राइस मैं यहां 55.26 लिखता हूं, आंसर देना सर, फिर से एक बार समझाओगे कि हाँ जी मैं लिखवाते हुए समझाऊंगा अभी ना, 100%। आंसर देना मुझे ध्यान से, सोच समझ के, सोच समझ के आंसर देना। अगर मैं सेलिंग प्राइस 55.26 लिखता हूं तो क्या पक्का है एनपीवी जीरो आएगा? अगर मैं सेलिंग प्राइस 55.26 लिखता हूं, 60 की जगह 55.26, तो क्या पक्का एनपीवी जीरो आएगा? हाँ सर, उसी को तो जुगाड़ करके आपने इधर लिखा है। एग्जैक्टली। तो यार सेलिंग प्राइस वैसे तो 60 है, अगर कम भी हुआ तो मैक्सिमम कितना कम कर सकते हैं सर? हम मैक्सिमम रुकना पड़ेगा हमको 55.26 पे। बिल्कुल। तो कितने परसेंटेज का चेंज किया जा सकता है? कितना परसेंटेज? परसेंटेज निकाल लेते हैं और परसेंटेज आ जाएगा 60 से हम पहुंच सकते हैं 55.26 डिवाइडेड बाय 60 इंटू 100, तो मैक्सिमम कितने परसेंटेज? 7.9 परसेंट। 7.9% सेलिंग प्राइस कम होता है तो भी चल जाएगा 7.9%। ठीक है किशन, हे भगवान, अगर जिसके पास टाइम है, जबरदस्त टाइम है, टाइम की कमी नहीं है, तो वो इसको एक्स ले लेना, एक्स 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 काम हो जाएगा, तो भी आंसर आ जाएगा। पर मेरे पास टाइम नहीं है और मैं चाहता हूं कि आप भी मेरी तरह से करो तो कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। पर दिक्कत क्या है आप लोगों के साथ मालूम है? एनपीवी आपने कुछ और ही तरीके से निकाल रखा होगा। इट मीन्स आपके पास तो ये वाला फिगर होगा ही नहीं, मैं जानता हूं बच्चे बड़े समझदार हैं, आपके पास ये वाला फिगर है भी। हाँ, हाँ हम उसी से करेंगे, अभी जो समझाया मैं उसी से करूँगा। पर दिक्कत क्या है मानसी, आप लोगों ने क्या कर रखा होगा, जब मैं ऐसे करवा रहा था तो आपको ऐसा लग रहा होगा आप लोगों को कि सर मजे ले रहे हैं, ठीक है, इट मीन्स आपको लग रहा होगा सर टाइम पास कर रहा है। मैं टाइम पास नहीं कर रहा था, मुझे मालूम था कि इसकी मुझे जरूरत पड़ने वाली है। सर तो प्लीज इसको एक बार नोट कर ले कि हाँ जी नोट कर लो, ये शॉर्टकट है और आपका जो स्टडी मैट में है उसमें शॉर्टकट अलाउ है, जितने भी क्वेश्चंस बनाए हैं इसको अभी नोट कर लो, क्योंकि इस क्वेश्चन के लिए जरूरत नहीं पड़ेगी, आने वाले क्वेश्चंस में भी मैं ऐसे ही शॉर्टकट समझा दूँगा। चलो सर, बस कमेंट्स करो आप। तो कर लिया नोट, पहले इसको नोट कर लीजिए, काम आएगा ये। ऐसा बॉक्स बना देना, अल्टरनेटिव एनपीवी निकालने का तरीका। अच्छा वैजयंती समझदार है, अच्छा सभी ने नोट कर लिया सर, ओके ओके डन। शॉर्टकट में फिर से समझाऊँगा, सारी बातें मैं सम-, लिखवाते हुए समझाऊँगा। बीस की जगह चौदह ले ले तो चलेगा क्या? फर्स्ट अप्रोच चल जाएगा, बात तो वही थी ना, फर्स्ट अप्रोच में तो इजी है, फर्स्ट अप्रोच में कोई दिक्कत नहीं। सर अगर डिफरेंट मेथड से, डिफरेंट तरीके से भी मैं करवाऊँगा, डिफरेंट तरीके से। बस आपको वैसे एक बात बताऊँ, हम ये जो एनपीवी वाला अप्रोच है उसमें हमने एक चीज कसम खा रखा है, क्या खा, खा रखा था कि सर जिसका भी सेंसिटिविटी बोलेगा ना उसको एक्स ले लेंगे, यही कहा था ना कि सर अगर सेलिंग प्राइस का बोला गया तो हम सेलिंग प्राइस को एक्स ले लेंगे और एक्स लेके एनपीवी कितना लग देंगे, जीरो लग देंगे। तो आप इसको एक्स ले लेना, इसको भी एक्स ले लेना, इसको भी एक्स ले लेना। जब एक्स लोगे ना तो आपका ऑटोमेटिक आंसर इतना ही आ जाएगा, कितना, 55.26, दैट्स इट। अल्टरनेटिव आप कर सकते हैं। बस मुझे ऐसा लग रहा है कि आपने नोट कर लिया होगा।
Let assume be x so that NPV should be zero, यही हम काम करते हैं। मैं क्या निकालने की कोशिश कर रहा हूं, क्योंकि ये इक्वेशन मेरे पास बना हुआ है, ये इक्वेशन बना हुआ है, तो बस मैं इसको जीरो करने की कोशिश कर रहा हूं और इसको ले रहा हूं एक्स। ठीक है सर, इसको एक्स क्यों ले, क्योंकि इसके जुगाड़ से मैं सेलिंग प्राइस कितना होना चाहिए ये निकाल लूंगा। तो sir x into six double five one four, six double five one four point six five one minus दस लाख इज इक्वल टू जीरो। पहले एक्स की वैल्यू निकाल रहे, फिर सोचेंगे क्या है, मतलब कंट्रीब्यूशन क्या होना चाहिए ये निकाल। तो sir x is equal to दस lakh divided by six double five one four point six five one. Answer आ गया contribution per unit. Contribution sir same ना होता तो क्या करते? मैं सारे क्वेश्चन लूंगा ना यार, एक बार, एक बार इस क्वेश्चन को मुझे सॉल्व करना। इफ बट बहुत सारा हो सकता है, कंट्रीब्यूशन सेम ना होता तो फिर क्या करते, फिर बात करेंगे। अभी तो कंट्रीब्यूशन सेम है ना यार। और जनरली एक बात बताओ, अधिकतर क्या हुआ है पूरी जिंदगी में आपने देखा होगा, जितने भी क्वेश्चन कॉस्ट में देखा होगा, generally contribution per unit same रहता है।
हाँ आप सेलिंग प्राइस को एक्स लेके काम कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं। फिफ्टीन पॉइंट कितना आया था कोई बता सकता है? फिफ्टीन पॉइंट टू सिक्स आया था। तो यहाँ change in contribution per unit rupees twenty minus rupees fifteen point two six, तो twenty minus fifteen point two six, तो सर four point seven four. Maximum कितना चेंज कर सकते हो सेलिंग प्राइस में? Four point seven four. It means maximum decrease in selling price rupees four point seven four, seven seven four point seven four seven three ले लीजिए। तो sensitivity in selling price rupees four point seven four divided by sixty into hundred, तो आंसर आ गया सेवन पॉइंट नाइन पर। Sales is equal to cost plus contribution से भी तो कर सकते हैं ना, sales is equal to cost plus, हाँ वैसे भी कर सकते हैं। मैं बस इतना कह रहा हूं कि ऐसा नहीं है कि मैं जो बता रहा हूं वही एक अप्रोच, और भी बड़ी सारी अप्रोच, बहुत सारे तरीके हैं यार। पर ठीक है, मुझे जो लगा, मुझे ये लगा कि इसमें जल्दी हो जाएगा। ये सब लिखना नहीं होता, ये तो मैंने आपको समझाने, समझने के लिए लिखवाया, आपको कुछ नहीं लिखना। सीधा निकाला, सीधा किया और four point seven four divided by sixty into hundred.
अल्टरनेटिव बहुत सारे मेथड है, और जिनको, जिनके पास और भी मेथड होगी तो वो प्लीज जब बनाओगे तो मुझे व्हाट्सअप कर देना, मैं भी तो देखूँ कि आप किस मेथड से आंसर, आंसर 7.9% आना चाहिए, ये तो फाइनल है। और दूसरा एक तो ये तरीका है, दूसरा जो तरीका है वो भाई प्यार से एक काम करो सर, हमने एनपीवी निकाला है तो आप इसको एक्स ले लीजिए, आपका आंसर आ जाएगा। सर अगर कंट्रीब्यूशन पर यूनिट हर साल अलग-अलग होता तो भाई फिर तो कुछ बचे ही नहीं, फिर तो हमको देखना पड़ेगा कि क्या करना है। नोट कर लिया तो आगे चले। बहुत सारी मेथड्स है, बहुत सारी मेथड्स है। हाँ सही बोल रहे हैं आशीष, पहला काम तो हो गया भाई हमारा, पहला काम हो चुका है। यस, आगे चल रहे हैं। आप लोग, आप लोग जो भी पूछ रहे हो ना, थोड़ा थोड़ा सा इंतजार कीजिए कि यार कंट्रीब्यूशन अलग-अलग है तो क्या करेंगे सर, अगर हर साल सेल्स, अ, सेल्स यूनिट्स अलग-अलग होगा तो क्या करेंगे, हर साल का कैश इनफ्लो अलग-अलग होगा तो क्या करेंगे, सारी चीजें आएगी, सारी चीजें आएगी, आप बिल्कुल निश्चिंत रहें। ठीक, जो भी आपके मन में समस्या है सब कुछ आएगा। ये वाला तो काम हो गया ना यार, 8 बज गए हैं भगवान, यहाँ तक हो गया जी, आगे चल रहा हूँ मैं। दूसरा, अब किसमें सेंसिटिविटी निकालना, अब, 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 अब सुनोगे, सुनोगे। अब भाई साहब बोल रहा है कि यार यूनिट कॉस्ट, ध्यान से समझना, बोल रहा है कि यार सेल्स छोड़ो, सेल्स तो उतना ही रहेगा, सेल्स कितना रहेगा, सेल्स तो 60 ही रहेगा, सेल्स 60 रुपए पर यूनिट। जो यूनिट कॉस्ट कितना दिखाई दे रहा है, 40 रुपए, 40 रुपीज दिख रहा है यूनिट कॉस्ट। उसको हम मैक्सिमम कितना बढ़ाए, 40 रुपए को मैक्सिमम कितना बढ़ाए कि एनपीवी 0 आ जाए। काश थोड़ा सा सोचोगे ना तो क्वेश्चन हो गया आपका, थोड़ा सा सोचो, 60 का छोड़ो, 60 एज इट इज रहेगा, 40 रुपीज को कितने से बढ़ाए कि एनपीवी 0 आ जाए।
अच्छा एक बात और पूछता हूँ, फिर से मैं पूछ रहा हूँ, थोड़ा सा आपको दिमाग चलाना पड़ेगा सर। अगर हम इसको चार रुपए बढ़ाते हैं तो कंट्रीब्यूशन क्या कम हो जाएगा? सवाल बस इतना सा, बड़ा सिंपल सा क्वेश्चन है यार। हाँ अमित, बस मैं यही तो कह रहा हूँ कि यही बच्चे सोच ले तो टेंशन खत्म हो जाए। आंसर 4.74। फिर से सुनो, जो 40 रुपीज है, 40 रुपीज, हाँ, अगर उसको हम चार रुपए से बढ़ाते हैं तो क्या कंट्रीब्यूशन कम हो जाएगा? हाँ सर कम हो जाएगा। और कितना हो जाएगा सर? सर मान लो, मान लो इसको हम चार रुपए से बढ़ाते, इसको 44 करते तो ये भी तो गिरेगा ना सर, और क्या चार रुपए से ही गिरेगा? यस। मतलब सर इसको फिर से हम एक्स लेंगे, यस, और आंसर तो उतना ही आएगा यार। आंसर कितना आएगा? Four point, four point seven one, उतना ही तो आंसर आने वाला है। पहले मैं इसको सॉल्व करवाता हूं, फिर बात करता हूं। सेंसिटिविटी इन यूनिट कॉस्ट। अच्छा हम तो दो अप्रोच से बना रहे हैं ना साहब। हाँ सर हम तो दो अप्रोच से बना रहे हैं, एक अप्रोच आप बना बता रहे हो, एक अप्रोच मैं कर रहा हूँ। सर एग्जाम में कौन सी अप्रोच से करना? एग्जाम में आप दोनों ही, अ, दोनों में से किसी ऐप, एक अप्रोच से करना। फर्स्ट अप्रोच आपको मालूम है, सेकंड अप्रोच मुझे मालूम है। यस, तो सर पहले फर्स्ट अप्रोच हो जाए। यस, फर्स्ट अप्रोच, फर्स्ट अप्रोच में अभी यूनिट कॉस्ट कितना है सर? अभी है रुपीज फोर्टी, और इसको हम दस परसेंट से बढ़ा देते हैं, मतलब कितना कर देते हैं रुपीज फोर्टी फोर। तो एनपीवी कितना आएगा? पहला वाला अप्रोच खत्म करें, प्रॉपर करें यार, है ना, इतना भी हम मिक्स नहीं करें, हर चीज को सिस्टमेटिक कर ले। तो सेंसिटिविटी इन यूनिट कॉस्ट में फर्स्ट अप्रोच से पहले क्वेश्चन खत्म करें, फिर सेकंड अप्रोच पे सोचेंगे क्या होगा। और फर्स्ट अप्रोच में करना क्या है, अगर थोड़ा सा अब अगर मेरे ख्याल से प्रॉब्लम खत्म होगी, अब तो बात समझ में आ गई होगी। यस सर, इसको चार रुपए से बढ़ा रहा है, मतलब कंट्रीब्यूशन हम चार रुपए कम कर देते हैं, मतलब सर हम यहाँ सीधा सिक्सटीन लिख दे तो चल जाएगा कि चल जाएगा? अब तो वही है, इसको चालीस रुपए का दस परसेंट कितना होता है, चार रुपए से बढ़ा रहे हैं, मतलब इसको हमें कम करना पड़ेगा चार रुपए से। आंसर बताओ एनपीवी कितना आ रहा है?
फर्स्ट अप्रोच से यूनिट कॉस्ट हमने 44 लिया, सेलिंग प्राइस उतना ही रहेगा, एनपीवी कितना आ रहा है, सिस्टमेटिक कर रहे हैं हम क्वेश्चन को। एनपीवी चाहिए, एनपीवी, एनपीवी आ गया 48234, सही है, सभी बच्चों का आ रहा है, ईशा, वैजयंती, सभी का आ गया 48234, 48234, सही है, 48235 चल जाएगा अंश। तो सर अब करना है क्या है, अब करेंगे चेंज इन एनपीवी या सेंसिटिविटी। पहले एनपीवी कितना था सर, पहले एनपीवी था 310293, 310293, अब हो गया 48234 डिवाइडेड बाय 310293 इंटू 100, 84.46% सही आंसर है, 84.46% सभी का आंसर सही है, 84.46%। ठीक है सर, यहाँ तक भी हो। Second approach, sensitivity in unit cost 4.74 divided by 40 into 100, 11.85%। अगर आप सहमत हो तो बोलो, नहीं तो समझना पड़ेगा। हाँ जी, 11.85% एग्री हो ना यार? कोई है जिसको ये समझ में नहीं आ रहा, ये वाली चीज समझ में नहीं है, सेकंड वाली चीज, फर्स्ट अप्रोच तो ठीक है।
गुड, मजा आ गया सर। भाई उतने ही तो पर रुपए से बढ़ना है, four point seven four divided by forty. ठीक है जी, ठीक है सर, हो गया, हो गया। बोलो कौन सा अप्रोच अच्छा है, ब-, बताइए कौन सा अप्रोच अच्छा है, फर्स्ट की सेकंड? सर सेकंड अप्रोच अच्छा है सर, मजा आ गया यार, एक लाइन में खत्म। और कहाँ हम टाइम पास कर रहे थे बेकार, वही तो मैं आपसे बोल रहा हूँ। चलो जी, ये भी काम हो गया हमारा। हाँ, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन में मुझे दिख रहा है आपके मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन, और मैं आपको यकीन मानो इतना एक्सपर्ट बना दूँगा, बस थोड़ा सा बस मेरा साथ देते जाना, कोई दिक्कत नहीं होगी। थर्ड, सेल्स वॉल्यूम, हमें हाँ बस सोचना ज्यादा पड़ता है, वही तो दिक्कत है बस। सेल्स वॉल्यूम की बात करते हैं, सेल्स वॉल्यूम मतलब यूनिट्स। अब चैलेंज वाली बात आ गई भाई, अब मजा आएगा। बीस हजार, तीस हजार, तीस हजार, twenty thousand, thirty thousand, thirty thousand, अब मजा आएगा। पहले प्यार से हाथ जोड़ लो और सर फर्स्ट अप्रोच से बनाते हैं, हम बेकार में झंझट नहीं पड़ रहा सेकंड अप्रोच में, हमें तो दोनों ही अप्रोच से बनाना। पहले फर्स्ट अप्रोच तो निपटा दे, यस। तो अब सेंसिटिविटी इन सेल्स वॉल्यूम, हाँ ये लगाया दिमाग आपने, ठीक है सही बोल रहे। सेकंड अप्रोच से तो बिल्कुल सही बोला, बिल्कुल सही, यही तो मैं बताना चाहता था। अब समझ में आया कि ये मैंने टाइम पास नहीं किया था, खेल था इसके लिए। ओहो सर, तो सर पहले तो फर्स्ट अप्रोच करते, फर्स्ट अप्रोच, फर्स्ट अप्रोच में यार दस परसेंट का हम चेंज कर रहे हैं, ठीक है ना। तो अब यूनिट्स में कैसे चेंज करेंगे सर दस परसेंट का? तो बीस हजार की जगह कितना यूनिट्स ले लोगे? अठारह हजार। तीस हजार का दस परसेंट कितना आ जाए? ट्वेंटी सेवन थाउजेंड। और थर्टी थाउजेंड का कितना लेना है? ट्वेंटी सेवन थाउजेंड। और एनपीवी निकालना है।
Eighteen thousand, twenty seven thousand, twenty seven thousand, इसके हिसाब से एनपीवी निकालना। इट मीन्स आप यूनिट्स में, वॉल्यूम में दस परसेंट कम कर रहे हो। यहाँ लिख देता हूँ कितने परसेंट का डाउन कर रहे हो, दस परसेंट का यूनिट्स फर्स्ट ईयर में, एटीन थाउजेंड, सेकेंड ईयर ट्वेंटी सेवन थाउजेंड और थर्ड ईयर में ट्वेंटी सेवन। इसके हिसाब से क्या निकाल रहे हो आप, एनपी। रुका हुआ हूं मैं, आपका इंतजार कर रहा हूं, एनपीवी चाहिए मुझे। निशांत का आंसर आ गया one seven nine two six zero, Shivangi का भी सेम आंसर है, तो मेरे ख्याल से यही होगा one seven nine two six zero, one seven nine two six zero या one seven nine two six four. Sir अधिकतर बच्चों का फोर आंसर है, इसके लिए लड़ना नहीं चाहिए, पर फिर भी one seven nine two six four चल जाएगा निशिता। ठीक है जी, तो सेंसिटिविटी निकाल लेते हैं। पहले एनपीवी कितना था, three one zero two nine three, three one zero two nine three minus one seven nine two six four divided by three one zero two nine three into hundred, forty two point two two percent. Second approach, सेकंड अप्रोच, अब देखो ध्यान से मेरी, ये तो पता है, हाँ सर, बस मैं कुछ बोलना चाहता हूँ, ठीक से समझना। Forty two point two three six first approach से कोई दिक्कत नहीं, सही है। अब सेकंड अप्रोच पे आ जाओ। मेरा ये कहना है ये बीस हजार यूनिट्स है, ये तीस हजार यूनिट्स है और ये तीस हजार यूनिट्स है। सुनना, अगर मैं इसमें दस परसेंट का चेंज करता हूँ, इसमें दस परसेंट का चेंज करता हूँ, इसमें भी दस परसेंट डाउन करता हूँ, सब में दस दस परसेंट डाउन करता हूँ, इट मीन्स इसमें भी दस परसेंट डाउन करता हूँ, इसमें भी दस परसेंट कम करता हूँ, इसको भी दस परसेंट कम करता हूँ, तो क्या टोटल में से भी ऑटोमेटिक दस परसेंट कम हो जाएगा? क्वेश्चन सुनोगे ध्यान से। अगर, क्योंकि ये टोटल इन तीनों का मिलाकर है, अगर इन तीनों में मैं ten percent, ten percent, ten percent down कर देता हूं तो ऑटोमेटिक क्या इसमें भी टेन परसेंट डाउन हो गया? यस या नो? मेरा बस क्वेश्चन ये है कि सब में अगर टेन टेन परसेंट कम करता हूं तो ऑटोमेटिक क्या इसमें भी टेन परसेंट कम हो रहा है? यस सर, हमने वही तो किया है। यस, तो अल्टीमेटली मुझे इसी का तो चेंज निकालना है। और सर इसको क्या ले लूं मैं? सर इसको क्या लिया जाए? सर इसको, क्योंकि मुझे एनपीवी उड़ाना है, एनपीवी उड़ाना है तो इधर क्या लेना है? जीरो। हाँ ना यार, हाँ सर इधर जीरो लेना है। और इसको क्या ले लेते? इसको एक्स ले लेते, इसको एक्स ले लेते हैं और देखते हैं कि यार ये कितना होना चाहिए ताकि एनपीवी जीरो हो जाए। हाँ सर, तो लगाए जुगाड़ क्या? हाँ सर, दूसरा भी अल्टरनेटिव है कि दूसरा भी अल्टरनेटिव है, मैं वो भी करवा दूंगा इस क्वेश्चन में, मैं वो भी करवाऊंगा क्योंकि ये बात बहुत काम की है। सर एक्स ले लेंगे ना सर, इतना कहानी क्यों लिख रहे हो आप? सीधा बोल सकते हैं, आईसीएआई भी नहीं लिखता है। ठीक है सर, इसको एक्स ले लेते हैं, इसको एक्स लेने की बोल रहा हूं मैं इसको, तो ट्वेंटी इंटू एक्स माइनस दस लाख, ट्वेंटी इंटू एक्स माइनस दस lakh is equal to zero. X का वैल्यू आ जाएगा क्या? Yes, x is equal to five eight nine six three कैसे आ रहा है?
दस लाख डिवाइडेड बाय बीस, तो दस लाख डिवाइडेड बाय बीस कितना आएगा यार, पचास हजार यूनिट्स। तो सेंसिटिविटी पहले कितना था, six five five one four, six five five one four point six five one, six five one minus पचास हजार divided by six five five one four point six five one into hundred. अच्छा, दस परसेंट से डिक्रीज कर दिया था क्या? मैं तो ऐसे ही मजाक मजाक में पूछा था। अच्छा ठीक है, चल जाएगा। मैं तो ऐसे ही पूछा था, इसमें चेंज होगा तो इसमें चेंज होगा कि नहीं होगा, मैं ऐसे ही पूछा था बच्चों। बच्चों ने कहा था हाँ। परसेंटेज चाहिए twenty three point six eight percent, twenty three point six eight percent. अब सुनो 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 सुनो, काम की बात है, काम की बात। कुछ बच्चों का कहना है, सुनना ध्यान से, अच्छे से समझ लो क्योंकि कॉन्सेप्ट्स आने वाले हैं बाद में। सर सेकंड अप्रोच वाला इजी लग रहा है। हाँ वैजयंती, सेकंड अप्रोच वाला इजी है। क्यों इजी है? क्योंकि हमने यहाँ जुगाड़ लगा के काम कर लिया। हाँ, लेकिन अब, अब मेरी बात समझने की कोशिश करना ठीक से। हाँ बेटे, मुझे आप लोगों का साथ चाहिए, यहाँ तो साथ चाहिए। सर आप कैसी बात कर रहे हो, टोटल यूनिट्स कितना है? सर टोटल तीस और तीस साठ और बीस अस्सी हजार यूनिट्स है सर। टोटल यूनिट्स है अस्सी हजार, एटी थाउजेंड यूनिट्स है, एटी थाउजेंड यूनिट्स है।
हाँ जी सही बोल रहे हो। अभी, अभी मुझे, अभी मुझे मेरे क्वेश्चन का जवाब दे दो। दोनों अप्रोच में आंसर भी अलग, एक के, एक का परसेंटेज ज्यादा आता है, एक का परसेंटेज कम आता है, तो क्रिटिकल भी अलग, क्रिटिकल भी परसेंटेज वाइज अलग अलग हो सकता है। खैर अब, अब जरा टॉपिक पे आते हैं। मेरा क्वेश्चन है टोटल मिलाकर यूनिट्स कितना, 80,000। तो सर आप ये बताओ ना कि टोटल यूनिट्स कितने से कम हो सकती है, ये क्या निकाला, ये हमको समझ में नहीं आया, ये क्या चीज है। तो फिर एक ही तरीका है कि आपको नंबर ऑफ यूनिट्स क्या मानना पड़ेगा, एक्स। क्वेश्चन सुनना ध्यान से, क्या एक्स लेकर काम हो सकता है? अगर मैं नंबर ऑफ यूनिट्स एक्स मानूं तो काम हो सकता है क्या? टाइम लग जाए तो लग जाए, सोच समझ के बोलना। ये अप्रोच अच्छा है इस इक्वेशन की वजह से, पर मैंने कहा अगर मैं यूनिट्स को एक्स मान लूँ तो क्या हमारा काम हो सकता है? और सुनना ध्यान से, हर साल नंबर ऑफ यूनिट्स एक जैसा नहीं है, हर साल नंबर ऑफ यूनिट्स अलग-अलग है, हर साल नंबर ऑफ यूनिट्स अलग-अलग है। क्या आंसर मेरा ये 23.68% ही आएगा कि नहीं आएगा, कि क्या होगा भगवान ही जानता। लॉजिकली मैं बात कर रहा हूं, मैं गलत बात नहीं कर रहा हूं। हाँ शुभेंदु बिल्कुल सही, ऐसा ही कुछ करना पड़ेगा, समझा रहा हूं। बहुत सारे तरीके हैं, पर ये भी, ये भी, ये भी समझ लो, काम आ सकता है। तो बेंदु का कहना है सर हम फर्स्ट ईयर का यूनिट्स, फर्स्ट ईयर का यूनिट्स एक्स ले लेते हैं, इसको एक्स प्लस टेन थाउजेंड कर लेते हैं और इसको भी एक्स प्लस टेन थाउजेंड कर लेते हैं। मैं कह रहा हूं कि ये है टू एक्स, ये है थ्री एक्स और ये है थ्री एक्स, रेशो ही तो निकालना, रेशो, रेशो मैं बना रहा हूं कि यार मान लो नंबर ऑफ यूनिट्स एक्स है तो यहाँ आ गया टू एक्स, ये हो गया थ्री एक्स, ये हो गया थ्री एक्स, तो भी चल जाएगा। मैं x, x plus ten thousand ऐसे भी कर सकती हूँ, जैसे करना हो वैसे करो। Two x, three x, three x से भी काम हो सकता था, तो कर ही लेते ना यार, यस कर लेते, कर लेते। आज पता नहीं CA FINAL में हो आप, क्या चिपका देगा इंस्टीट्यूट, कोई विश्वास मत करना सर, करते एक बार करके तो देखते, फिर देखेंगे क्या आंसर आएगा कि नहीं आएगा मैं नहीं जानता, पर क्वेश्चन सॉल्व करने में क्या है।
इट मीन्स इसको मैं अल्टरनेटिव तरीके से करूँगा। मैं जानता हूँ थोड़ा सा टाइम लगेगा, पर आपके पास टाइम ही टाइम है। चलो एनपीवी क्या लाना है, जीरो। अब देखो मैं क्या कर रहा हूं, इसको लिया टू एक्स, इसको लिया थ्री एक्स और इसको लिया three x. Twenty into two x divided by one point one zero power one plus three x divided by one point one zero power two plus three x divided by one point one zero power three minus दस लाख इज इक्वल टू जीरो। ठीक है, यस। तो sir twenty into two divided by one point one zero equal to M plus three, दो बार equal to M plus three, एक दो तीन M plus M R C. तो सर ये आ गया six point five five one five x minus या इज इक्वल टू दस लाख। तो एक्स इज इक्वल दस लाख divided by twenty into six point five five one five. Agree हो? कितना मैथ्स तो आता होगा नहीं, अरे दस लाख है तो ट्वेंटी से डिवाइड कर दिया, फिर इससे भी डिवाइड कर दिया। हाँ सर ठीक है, दस lakh divided by twenty divided by six point five five one five, तो एक्स का वैल्यू आ गया seven six three one point eight four. लिख लो भाई, कहीं ना कहीं काम आएगा, प्लीज लिख लीजिए, कहीं ना कहीं काम आएगा।
फर्स्ट ईयर में units two into seven six three one point eight four, two into seven three two into seven six three one point eight four. Sir ये आ गया one five two six three point six eight. Second year का three into seven six three one point eight four divided by two into three. तो सर ये आ गया two two eight ninety five point five two और थर्ड ईयर का भी उतना sir two two eight ninety five point five two. अब इसको जोड़ लेते हैं, plus two two eight ninety five point five two plus one five two six three point six eight. तो सर ये आ गया six one zero five four point seven two. ठीक है, तो अब निकाल रहे हैं सेंसिटिविटी। टोटल मिलाकर यूनिट्स कितना था, टोटल मिलाकर, टोटल मिलाकर, टोटल मिलाकर तीस और तीस साठ और बीस अस्सी हजार, eighty thousand, eighty thousand minus six one zero five four point seven two divided by eighty thousand into hundred, eighty thousand minus six one zero five four point seven two divided by eighty thousand into, sir तो आंसर आ गया है twenty three point six eight. हाँ जी, twenty three point six eight percent. कौन सा वाला तरीका सही है, कौन सा वाला?
हाँ इतना मैथ्स में हम लोगों को नहीं जाना चाहिए, बट सर ये थोड़ा वापस बताइए, मैंने कुछ किया ही नहीं, क्योंकि यार प्रॉब्लम क्या थी इसमें, इसमें यूनिट्स में प्रॉब्लम थी। एक था ट्वेंटी थाउजेंड था फर्स्ट ईयर में, सेकेंड ईयर में था थर्टी थाउजेंड और थर्ड ईयर में भी था थर्टी थाउजेंड यूनिट्स। तो यार मैं सब यूनिट्स को एक्स तो ले नहीं सकता, इसलिए मैंने इसको टू एक्स ले लिया, इसको थ्री एक्स ले लिया और इसको थ्री एक्स ले लिया, बस। और एनपीवी जीरो लाना है, और इस इक्वेशन से मैंने एक्स की वैल्यू पता करने की कोशिश किया और एक्स की वैल्यू ये आ गई। तो इसको मैंने पुट कर दिया, तो पहले साल कितना यूनिट्स आया, कितना यूनिट्स, हालाँकि पहले साल का यूनिट्स कितना है ट्वेंटी थाउजेंड, पर बोले कम किया जा सकता है। सेकेंड ईयर का यूनिट्स कितना है थर्टी थाउजेंड, बोले ये भी कम होगा तो दिक्कत नहीं है। और थर्ड ईयर का भी यूनिट्स कितना है थर्टी थाउजेंड, और ये भी, तो टोटल मैंने इसको जोड़ दिया और आंसर निकाल लिया। हाँ जी मैंने रेशो डेवलप किया, मैंने रेशो बनाया, उसके अलावा हमारे पास ऑप्शन नहीं था। ठीक है सर। सर सुनो ना, हाँ पूछो बेटे। सर इसमें क्या तकलीफ थी, ये तो बड़ा आसान था, ये वाला तो कितना आसान था, इसमें तो हमने कुछ किया ही नहीं था सर। हमने तो एक बार लिखा ट्वेंटी, हाँ, और फिर जो यूनिट्स हैं हमने इसी इक्वेशन में, ये कितनी अच्छी इक्वेशन है, बोलो ना यार कितना अच्छा इक्वेशन है। यहाँ ट्वेंटी लिया और यहाँ एक्स ले लिया और एक्स का फिगर निकाला, इससे कंपैरिजन किया, आंसर आ गया। वाह, ठीक है जी, ठीक है, आगे बढ़ रहे हैं हम लोग, और रिसर्च नहीं करना। अगर आई, अगर मैं होता आईसीएआई की जगह तो मैं क्या करता, अब सुनना। हे भगवान, कंट्रीब्यूशन अलग होगा तो अगला क्वेश्चन बनाने जा रहे हो, अगला नहीं इसके बाद वाला, उससे मैं आपको समझा दूँगा, ठीक है, अगर कंट्रीब्यूशन अलग होता तो। अगर बुरा से बुरा पेपर बना, हाँ सर इस अल्टरनेटिव का फ्यूचर में यूज है या नहीं है, या फिर आपने ये सब टाइम पास किया। चंद्रकांत मैं बस यही डिस्कस कर रहा हूं। वैसे तो आप भी जानते हो, मैं भी जानता हूं कि ये वाला अल्टरनेटिव सबसे अच्छा निकला हमारा, 23.68% आया।
आगे काम नहीं आने वाला है। ये जो अल्टरनेटिव में सिखाया ना, ये काम नहीं आने वाला। अब सुनो मेरी बात की कहाँ यूज हो सकता है। बुरा से बुरा पेपर आया और पेपर में क्या पूछा, आज तक ऐसा पूछा नहीं, पर अगर पूछ लिया कि बताओ फर्स्ट ईयर के, फर्स्ट ईयर के सेल्स वॉल्यूम में सिर्फ फर्स्ट ईयर का सेंसिटिविटी बताओ, बेकार का क्वेश्चन था। सिर्फ फर्स्ट ईयर में कितना चेंज किया जा सकता है, सेकेंड ईयर में कितना चेंज किया जा सकता है, थर्ड ईयर में कितना चेंज किया जा सकता है, तब ये शॉर्टकट जो किया है ये वाला शॉर्टकट नहीं लगेगा। हमें अलग-अलग ईयर का पूछेगा तब दिक्कत होगी, तब हमको ऐसे ही करना पड़ेगा। हालाँकि डरने वाली बात नहीं है, आज तक ऐसा कोई क्वेश्चन आया नहीं है, ठीक है जी। तो सर इस अल्टरनेटिव का अभी यूज कोई यूज नहीं है, बस मैंने आपको बता दिया कि देखो आंसर ऐसे भी आता है, ठीक है, ठीक है, इसका कोई यूज नहीं है। चलो सर आगे चलते हैं, ऐसे में तो आप बहुत टाइम लगा दोगे। लिख लिया है ना सब लोगों ने? हाँ राहुल, बस इसलिए तो दिक्कत यही है ना कि मैं चाहता हूँ कि यार एक बार क्लास हो तो बस एक ही बार हो। मैंने बहुत अभी जो मार्केट में चल रहा है, एक बार क्लास ले लिया फिर दूसरी जगह जा रहा है, एक बार हो तो ढंग से हो, ठीक है। वो तो टेस्ट पेपर लूँगा ना मैं, तब समझ में आएगा। टेस्ट लूँगा आपसे, टेस्ट CAPITAL BUDGETING का टेस्ट होगा। अब इस पे मत लग जाना कि कब होगा, वो बाद में देखेंगे। सर ये हो गया, अब हम लोग आगे बढ़ रहे हैं, बहुत हो गया। हे भगवान, इससे आसान तो कुछ हो नहीं सकता। पॉइंट नंबर डी, ऐसा कोई भी स्टूडेंट नहीं होगा जो पॉइंट नंबर डी का जवाब नहीं दे पाए। इनिशियल आउटले, इनिशियल आउटले मतलब प्रोजेक्ट कॉस्ट में सेंसिटिविटी निकालना है। वाओ सर, ये तो अभी हो जाएगा। सेंसिटिविटी इन इनिशियल आउटले, जल्दी से करते, इसमें टाइम नहीं लगाए। पॉइंट नंबर कौन सा था? तो पॉइंट नंबर था D, sensitivity in initial outlay. दोनों ही अप्रोच से कर रहे हैं इस क्वेश्चन को, तो हम खत्म कर रहे हैं। दोनों ही अप्रोच से जब बना लिया इतना, तो थोड़े से के लिए क्यों डरे। अप्रोच वन, इनिशियल आउटले कितना रुपए है? दस लाख रुपए। कितने परसेंट से बढ़ाना है? दस परसेंट से, तो कितना ले लेंगे? ग्यारह लाख रुपए। बच्चे का एनपीवी भी आ गया, ईशा का एनपीवी आया two one zero two nine three, two one zero two nine three. Sensitivity approach two से भी निकल गया क्या ईशा? मैं पहुंचा नहीं यार, मैं three one zero two nine three पे ही अटका हूँ अभी तक। Three one zero two nine three minus two one zero two nine three sir divided by divided by original N three one zero two nine three into hundred. First approach से सेंसिटिविटी कितना आ रहा है? Thirty two point two three percent. ठीक है, अप्रोच टू से भी स्पीड से काम कर रहा हूं मैं। अप्रोच टू, ध्यान से सुनना, मैं एक्स वैक्स भी नहीं, सीधा, ये तो सीधा भी कर सकते, पर सुनना कि मैं सीधा क्या करवाने वाला हूँ, सुनना ध्यान। सर इसको बढ़ाना है बेटे, अब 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 थोड़ा दिमाग चला लो। फॉर्मूला कल मैंने लिखवाया था, क्योंकि हो सकता था कि कल आपका दिमाग ना चले, मुझे ऐसा लग रहा था, अब तो चल जाएगा। सुनना अमित सही होगा मुझे, हाँ थर्टी उतना ही होगा। अब सुनो मैं क्या कहना चाहता हूँ, भूल जाते हैं हम एक्स वैक्स को। यार एनपीवी क्या रखना है सर? जीरो रखना है एनपीवी। बेटे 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 सात चाहिए, सात। एनपीवी जीरो रखना है और इसको बढ़ाना है सर, और इसको कितने से बढ़ाए कि एनपीवी जीरो हो जाए? तो सर इतने से ही बढ़ा दो ना आप, भाई सीधी सी होती बात है यार, दिस माइनस दिस ये आ गया, तो इसको बढ़ाना है कि एनपीवी जीरो आ जाए, तो सर इसको दस लाख को three one zero two nine three से बढ़ा दीजिए, बात खत्म। हाँ बस तो हो गया, फिर तो कुछ रखा नहीं है क्वेश्चन में।
Three one zero two nine three divided by दस लाख इंटू हंड्रेड, आंसर आ गया thirty one point zero three percent. NPV divided by cost sensitivity, हाँ सिंपल। और सुनो वो एनपीवी डिवाइडेड बाय कॉस्ट हुआ कैसे, ये तो आपको दिख रहा है, मैंने लॉजिक आपको बता दिया। लॉजिक क्या है यार, सर इसको जीरो रखना है और ये जीरो कब आएगा, इसमें चेंज करना है, तो इसमें क्या करोगे कि एनपीवी सर इसी को तो बढ़ाएँगे, कितने से बढ़ाएँगे, three one zero two nine three, बड़ा सिंपल है ये तो। ठीक है सर, हो गया फिर तो। एक बार और समझा देता हूँ सब, मेरा सिंपल सा क्वेश्चन है, इसको कितने से बढ़ाया जाए कि एनपीवी जीरो आ जाए। तो सर दस लाख को कितने से बढ़ाए, जितना फायदा हो रहा है इसी को तो उड़ाना है ना यार। हाँ sir three one zero two nine three को उड़ाना है, तो उड़ाओगे तो कैसे उड़ाओगे, जीरो कैसे आएगा, ये वाली चीज इसी में प्लस कर देते हैं, बाकी तो एक्स लेकर तो कर ही लोगे यार, ये वाली चीज इसी में प्लस कर देते हैं, जब जैसे ये थर्टीन कुछ होगा तो ये ऑटोमेटिक जीरो हो जाएगा। ठीक है, इसके बराबर मुझको ये करना तभी जीरो होगा। और कुछ बचा है क्या? Last project life, E project life. और मेरा काम है कि मैं अप्रोच नंबर कौन सा लगाऊँ, टू। बात यही हुई थी हमारी आपस में कि मैं अप्रोच नंबर टू से काम करूँगा और आप करोगे अप्रोच नंबर वन से। ठीक है जी। Thirty three point three three percentage क्यों कम करोगे आप? बस मेरा ये कहना है कि बाकी सब फैक्टर्स को आपने टेन परसेंट से चेंज किया, इसको कैसे आप thirty three point three three percent से चेंज कर सकते हैं? सोचो। इट मीन्स यार अगर एक परसेंटेज आपने उठाया है तो वही परसेंटेज हर चीज में होना चाहिए ना। आपने जब सेल्स पर यूनिट को दस परसेंट से चेंज किया है, आपने कॉस्ट ऑफ प्रोजेक्ट को दस परसेंट से चेंज किया है।
कोई है जो जवाब देगा फर्स्ट अप्रोच से? कोई है जो कर सकता है इस क्वेश्चन को? कोई नहीं है जो फर्स्ट अप्रोच से क्वेश्चन कर सकता है। आपसे अच्छा तो आईसीएआई है, कम से कम आईसीएआई ने अपने सजेस्टेड जो, अ, आईसीएआई का सॉल्यूशन होगा आपके पास, आईसीएआई का सॉल्यूशन होगा बुक में ही आईसीएआई का सॉल्यूशन, उसने कम से कम यार थोड़ा दिमाग चला के कर लिया है। पे बैक पीरियड का यूज करते हैं सेकंड अप्रोच में। पे बैक सेकंड अप्रोच तो वो मेरी जिम्मेदारी, सेकंड अप्रोच तो मैं करवा रहा हूं, फर्स्ट अप्रोच की मैं बात कर रहा हूं। फर्स्ट अप्रोच 50% डिक्रीज राहुल कैसे करोगे 50% डिक्रीज? दिक्कत यह है कि यार बाकी सबको आपने 10% से किया, इसको आप 50% से क्यों कर रहे हो यार? ये तो भेदभाव कर रहे हो आप लोग कि सेल्स को 10% से फ-, चेंज किया आपने, कॉस्ट ऑफ प्रोडक्ट को 10% से, और यार लाइफ को 50% से इस तरह से अलग-अलग नहीं कर सकते आप। पहले तो मैं सेकंड अप्रोच करूं फिर फर्स्ट अप्रोच पे बात करूंगा, पहले सेकंड अप्रोच खत्म करते। पैसा कितना लगा हमारा? 10 लाख। सर इधर लिख लेते हैं ईयर और इधर लिख लेते हैं present value of cash flow.
फर्स्ट ईयर में आएगा। कितने परसेंट से डिस्काउंटिंग करना है? डिस्काउंटिंग करना है दस परसेंट से। पहले साल कितना आएगा? सर बीस हज़ार इंटू बीस divided by one point one zero. तो सर पहले साल आएगा थ्री सिक्स थ्री सिक्स और थ्री सिक्स सेकेंड ईयर। अच्छा यहाँ क्या लिख लेंगे? Cumulative present value of cash in alternative आप दूसरे तरीके से भी कर सकते हो, मैं इससे करवा रहा हूँ। तो सर टोटल आ गए हमारे पास three six three six three six. Thirty thousand into twenty divided by one point one zero एक दो। सर ये आ गया four nine five eight six eight, rounded off कर रहा हूँ, plus three six three six three six. तो ये आ गया eight five nine five zero four. Sir third year का आएगा thirty thousand into twenty divided by one point one zero एक दो तीन। तो सर ये आ गया four five zero seven eight nine plus eight five nine five zero four. तो ये आ गया one three one zero two nine three. ठीक है ईशा, ऐसा मत बोलो प्लीज। अच्छा फ्लो चल रहा, फ्लो टूटा मतलब खेल खत्म हो गया फिर हम। ठीक है सर, तो डिस्काउंटिंग पे बैक पीरियड कम से कम कितना साल लगेगा? दो साल प्लस एक साल। और सर एक साल में आ कितना रहा है? एक साल में आ रहा है four five zero seven eight nine. तो हमें चाहिए कितना? दस लाख। तो दस lakh minus eight five nine five zero four. तो हमें चाहिए sir one four zero four nine six divided by four five zero seven eight nine plus two. तो सर ये आ गया two point three one two.
ईयर्स, ठीक है, तो सेंसिटिविटी करें, सेंसिटिविटी ओरिजिनल लाइफ कितना था, तीन साल, three minus two point three one two divided by three into hundred, three minus two point three one two divided by three into hundred, answer ये आ गया twenty two point nine three percent. खेल खत्म। ठीक है, शुभेंदु, ईशा, सभी लोगों का आंसर सही है। हाँ ना यार, यही तो दिक्कत है। दिक्कत ये है कि अगर आपने चार फैक्टर, चार वेरिएबल फर्स्ट अप्रोच से निकाला तो पांचवा वेरिएबल ऐसे में तो डिसाइड ही नहीं कर पाएँगे कि कौन सा क्रिटिकल फैक्टर है। तो अगर चार फैक्टर एक ही अप्रोच से निकाला तो पांचवा फैक्टर भी आपको उसी अप्रोच से निकालना पड़ेगा। हाँ जी सही है। इट मीन्स आप अप्रोच चेंज नहीं कर सकते लास्ट में। सर इस क्वेश्चन में फर्स्ट अप्रोच में कैसे करेंगे? आपके पास इंस्टीट्यूट ने जैसे किया और आपके पास फर्स्ट अप्रोच का सॉल्यूशन तो है जो आईसीएआई किया है, उसको देख लेना कि आपको क्या लगता है आईसीएआई क्या किया होगा। और आईसीएआई ने भी दोनों ही अप्रोच से क्वेश्चन बना रखा है इस क्वेश्चन को। आईसीएआई ने भी दोनों ही अप्रोच से क्वेश्चन बना रखा है, तो उसने भी पक्का पक्का किया होगा, बुक आपके पास है तो आपको पता है कि उसने कैसे किया है, तो मुझे ज्यादा इसमें ज्यादा दिमाग चलाना ही नहीं है।
अब सुनो मेरी बात सर, आज से हम सेकंड अप्रोच से ही करेंगे। नहीं, आप फर्स्ट अप्रोच से भी कर सकते थे, फर्स्ट अप्रोच से भी कर सकते थे। दिक्कत यह है कि जब आप क्वेश्चन पढ़ो तो सबसे पहला क्वेश्चन, सुनो मेरी बात ठीक से, सबसे पहला काम क्या होगा आपका? सबसे पहला काम ये होगा कि ढूंढो कहीं लाइफ तो नहीं दिया है, लाइफ के अलावा कोई, हाँ पहला काम है सर ये लेक्चर फिर से देखना होगा। हाँ राहुल फिर से देखना होगा ना यार, खेल खत्म हो गया। अब सुन लो, मैं फिर से बोल रहा हूँ कि क्या है, हर चीज काम की है। आज का लेक्चर वाकई हैवी है ही। सबसे पहला काम होगा कि आप ढूंढिए कहीं लाइफ तो नहीं दिया है। हाँ सर ढूंढेंगे। अगर लाइफ दिया है, प्रोजेक्ट की लाइफ में सेंसिटिविटी दिया है, तो सावधान हो जाइए, सावधान हो जाइए। अच्छा सर चलो मैं पहले डिस्कस कर लेता हूं कि मैं इसको अब जैसे ही प्रोजेक्ट की लाइफ दिया है तो मुझे फिर 10, अगर मुझे करना ही है फर्स्ट अप्रोच, अब सुन लो, अब मैं अब मैं किसी भी आपका कमेंट्स देखने वाला नहीं हूं, अभी सुन लो मेरी बात, क्योंकि मेरे पास जितना टाइम 10 मिनट ही बचा है, तो 10 मिनट में बहुत सारी बातें करनी है। अगला क्वेश्चन तो मैं होमवर्क देने वाला हूं, पर सुन लो ध्यान से। सर अगर प्रोजेक्ट की लाइफ दिया है तो आप बिल्कुल सावधान हो जाइए कि आगे डेंजर चीजें हैं। अगर मुझे फर्स्ट अप्रोच से ही करना होता तो फिर मैं कभी भी सीधा उठाकर 10% नहीं लेता। किसी भी कहीं लिखा है कि 10%, कहीं कहीं भी नहीं लिखा है। आप ही ने मुझे सलाह दिया था कि सर 10% से कर लो, तो मैंने कर लिया 10% से। मैं तो आपकी बातों में आया, मैं तो आपकी बातों में फंसा, मैं तो वैसे भी नहीं करने वाला था 10%, पर आपने ही चढ़ा दिया मुझे। ठीक है सर, हाँ सबसे भारी लेक्चर है, यस, तभी तो मजा है यार। अब आए CA FINAL में। ठीक है सर, अब काम की बात, मैं कभी भी इसको 10% से नहीं करता। मैं क्या जुगाड़ लगाता, सबसे पहले मैं क्या जुगाड़ लगाता, मैं जुगाड़ लगाता यार लाइफ 3 ही तो साल है, यस, तो यार एक काम करते हैं, ऐसा परसेंटेज निकालूं कि 3 से 2 पे पहुंच जाए।
एग्जैक्टली इट मीन्स मैं हर एक वेरिएबल में कितने परसेंट का चेंज करता, three minus two divided by three into hundred. अगर तीन साल से मुझे दो साल में पहुँचना है तो मुझे कितने परसेंटेज का चेंज करना चाहिए, तो one divided by three, thirty three point three three percent. तो हर वेरिएबल में मैं चेंज करता, कितने का चेंज करता, thirty three point three three percentage से हर वेरिएबल में मैं चेंज कर देता। ठीक है सर, लेकिन आप लोगों के चक्कर में मैंने इसको, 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 इसको कितने परसेंट से चेंज किया, दस परसेंट से। आप लोगों के चक्कर में चेंज किया, मेरी गलती नहीं है सर। आईसीएआई क्या किया है, आईसीएआई ने भी भाई साहब इसको कितने परसेंट से चेंज कर दिया, दस परसेंट से, दस परसेंट से चेंज किया। और आश्चर्य की बात सुनो, आपके पास सॉल्यूशन है ई का, ई का उन्होंने सॉल्यूशन ही नहीं किया, उन्होंने हाथ खड़े कर दिए, बोले अब हमसे नहीं होने वाला। मतलब क्या कहना चाहते हो सर? कहना ये चाहता हूँ मैं कि ये वाले इस पॉइंट पे देखो, उसने अगर आप ध्यान से देखोगे आईसीएआई का सॉल्यूशन आपके पास है, उसने इस पॉइंट का सेंसिटिविटी एनालिसिस फर्स्ट अप्रोच जिससे हम कर रहे हैं उससे किया ही नहीं। उन्होंने कहा बस भाई हो गया, मुझसे नहीं होने वाला। आईसीएआई ने यहाँ हाथ खड़े कर दिए, ओहो ये बात है, पर हम तो करेंगे, कुछ ना कुछ तो करेंगे सर, हो जाए, यस करो, कुछ जुगाड़ लगा के कर रहे हैं। हाँ वो इंटेलिजेंट है इंस्टीट्यूट, उसको मालूम है मुझसे नहीं हो रहा, बच्चे खुद देख ले इसको। जहाँ भी उसको प्रॉब्लम आएगी ना वो आप पर छोड़ देगा कि बोले आप देख लेना, हमको नहीं मालूम। हाँ सेकंड अप्रोच से करके छोड़ दिया उसने। पर यार एग्जाम में फंस गए, मान लो एग्जाम में ऐसा हो गया तो क्या करोगे? एग्जाम में फंस गए, एग्जाम में आपने देखा ही नहीं लाइफ, तो एग्जाम में मान लो अभी एग्जाम चल रहा है और मैं फंस गया हूँ, अब मैं क्या करूँ? तो अब देखो मैं कुछ ना कुछ तो करके जाऊँगा, ऐसे नहीं इसको वापस काट नहीं सकता, कुछ ना कुछ तो करूँगा। ठीक है सर, क्या करोगे? तो मैं project life changes by change नहीं, इसको क्या करना, इसको हमें कम करना है thirty three point three three percent से कम करना है। इट मीन्स सर हमको लिखना कितना है, हमको वैसे तो कितना साल है, तीन साल, इसमें से माइनस कर दो thirty three point three three percent, तो ये टोटल कितना आ जाएगा, मैं कमेंट्स देख ही नहीं रहा हूँ आपके। Four nine five eight six eight three six three six three six four nine five eight six eight minus lakh. Sir ये नेगेटिव आ गया one four zero four ninety six. तो change in NPV three one zero two nine three, three one zero two nine minus minus one four zero four nine six divided by three one zero into hundred.
Three one zero two nine three plus one four zero four nine six divided by three one zero two. Sir ये आ गया one forty five point eight percent. अब देखो मैं कैसे काम सर one forty five point two eight percentage, yes, तो one forty five point eight divided by thirty three point three into ten, one forty five point two eight divided by thirty three point two ten, answer आ गया forty three point five nine percent या forty three point six two percent. ये सॉल्यूशन मैंने क्या, मैंने बीटा का यूज किया। सेंसिटिविटी होता क्या है? तो सेंसिटिविटी यही तो है, one forty five point two eight divided by thirty three point three eight करूं, one forty five point two eight divided by thirty three point three three कर रहा हूं तो आंसर आ रहा है, और आंसर कितना आ रहा है, आंसर इसको डिवाइड करने से आंसर आ रहा है फोर पॉइंट थ्री फाइव। इस फोर पॉइंट थ्री फाइव का मतलब क्या है सर? हाँ यूनिटरी मेथड बोल सकते हो, पर एक बीटा वाला कॉन्सेप्ट है, सेंसिटिविटी मतलब बीटा है, इसका मतलब इसको इससे डिवाइड किया, इसका मतलब क्या है सर? इसका मतलब ये हुआ कि, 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 कि लाइफ, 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 लाइफ एक परसेंट से डाउन होता है तो एनपीवी भी four point three five percent से डाउन होता है। लाइफ एक परसेंट से तो एनपीवी four point three five percent से, तो लाइफ टेन परसेंट से तो एनपीवी forty three point five nine percent से। सर दस से मल्टीप्लाई क्यों किया, हंड्रेड करना था, हंड्रेड क्यों? मैंने तो हंड्रेड, ये हंड्रेड नहीं है भाई, आप गलत समझ रहे हो। मैं ten thirty three point three three percent पे इतना है तो टेन परसेंट पे कितना, मैं ये निकालने की कोशिश कर रहा हूं, आप गलत समझ रहे हो। पहले मैंने एक परसेंटेज के पीछे निकाला और फिर दस परसेंटेज के पीछे निकाल रहा हूं।
एक परसेंटेज पे इतना तो टेन परसेंटेज पे कितना, यूनिटरी मेथड से मैं काम कर रहा हूँ। हालाँकि ये पूरी तरह से सही नहीं है, पर कुछ नहीं था हमारे हाथ में तो कम से कम ने ये कर लिया। ठीक है सर, पूरी तरह से सही क्यों नहीं है, मैं इस मैटर पे बात नहीं करना चाहता। मैंने कहा ना भाई क्यों चक्कर में पड़ रहे हो, अगर आप लाइफ देख लो तो लाइफ के हिसाब से आप काम कर लेना। ठीक है, thank God. आज तो इस सर कसम से आज तो हमको वापस सब कुछ रिवीजन करना पड़ेगा। हाँ जी करना पड़ेगा, मुझे तो पहले ही पता था। सर दस से मल्टी मल्टीप्लाई करने का, हाँ बिल्कुल, इससे अच्छा तो लाइफ ही देख लो ना यार पहले। मैं कह रहा हूं कि इस कॉन्सेप्ट को हम समझने की कोशिश करें ही क्यों, इस कॉन्सेप्ट को समझने की कोशिश ये तो आईसीएआई भी नहीं किया है, आईसीएआई ने भी छोड़ दिया, तो हम क्यों करें जबरदस्ती। ठीक है सर, बहुत हो गया सर, क्लास ओवर करते हैं। यस, एक क्वेश्चन होमवर्क दे रहा हूं, अगर बनेगा तो करना, नहीं बनेगा तो कल मैं क्लास में, पर एक बार खुद से कोशिश करना, मेरे ख्याल से कुछ ना कुछ तो हो जाएगा आपसे। ये वाला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री मैं आपको होमवर्क दे रहा हूं, एक बार कोशिश करना। ठीक है, ठीक है सर। तो आज की क्लास ओवर कर रहा हूं। थोड़ा आज टेक्निकल क्लास थी, मैं भी समझ रहा हूं यार स्थिति आप लोगों की, पर टेक्निकल क्लास, टेक्निकल क्लास थी, थोड़ा सा एक बार रिवाइज करके इस क्वेश्चन को कोशिश करना, बन जाएगा तो ठीक, और नहीं बनेगा तो फिर मैं डिस्कस करूंगा। सर रिकॉर्डेड है, रिकॉर्डेड रिकॉर्ड हो जाएगा अभी, अ, मतलब जो लेक्चर है वो रिकॉर्ड हो रहा है, मेरे ख्याल से आधा घंटा में अपलोड हो जाएगा, तो आप देख सकते हो। इस क्वेश्चन को बनाने की कोशिश करना, क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री होमवर्क है, होमवर्क कॉपी में नहीं होगा प्लीज, होमवर्क है पर होमवर्क कॉपी में मत करना, इसको करना है क्लास वर्क कॉपी में। अच्छा क्वेश्चन, हम एक भी क्वेश्चन जब मैं बोलूंगा कि यार ये रिपीट है, सेम है, तो आप होमवर्क में कर लेना, ठीक है। इसको क्लास वर्क कॉपी में करना है, क्लास वर्क कॉपी अगर बन जाता है तो। आज जूम मीटिंग नहीं है, मेरा स्टाफ आज भी नहीं है, कल आ जाएगा सुबह, तो कल से हम लोग स्टार्ट कर देंगे। Thank you so much, bye bye, good night. Homework करना है, नहीं बनेगा तो कल मैं डिस्कस करूंगा।